बीजेपी संकल पत्र समिती के संयोजक और हरिद्वार से प्रत्याशी त्रुवेन सिंग रावत ने प्रेस कॉन्फरेंस की है और हर देरा दून में आईजित प्रेस कॉन्फरेंस में उनके साथ समिती के सदर से भी मौजूद रहे प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान उन्होंने पार्टी के घोशना पत्र यानी की संकल पत्र को लेकर जौनकारी भी साजा की 15 फरबरी को इसकी लॉंचिंग भी थी इस अभियान की सुरुआत हुई थी और लगबग सत्तर हजार से ज़्यादा लोगों ने सत्तर विधान सभाओं में अपने सुझाओ दिये हैं इसके अलावा जो लोगों ने सीधा नमो एप पर भी अपने सुझाओ भेजे हैं और कुछ लोगों ने पत्र के माध्यम से भी अपने सुझाओ सीधा केंद्र को भेजे हैं कुल मिलाकर लगबग समाज के सोला से भी अधिक जो विविद समाजिक करमचारी सेवा निबृत करमचारी मजदूर रक्सा तांगा चलाने वाले रेड़ी ठीली चलाने वाले ऐसे सोला से अधिक विविद परकार का जो समाज में और सरसेवाओं में जो वर्ग है उनके द्वारा इसमें सुझाओ दिये गए हैं जो सुझाओ हमारे पास आये हैं उनको सौट लिस्ट करके क्योंकि कई सुझाओ ऐसे की जो डबल ट्रिपल भी हैं तो उनको सौट लिस्ट करके उनको जाट करके और सेंटर को भेजा जा रहा है और केंद्र फिर अपना जो द्रिष्टी पत्र है और जो संकल पत्र है उसको समलित करेगा जो भी ऐसे सुझाओं हैं जो समलित करने योगी हैं वहाँ पर समलित किये जाएंगे इसके अलावा बहुत सारे लोगों ने बड़े जोड़दार सुझाओ दिये हैं कि साब हमको आप ये बताई कि नरेन भाई मोधी को दुबारा तिबारा कैसे परधानमंत्री बने जा सक